नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Uk Education Universe YouTube channel पे। दोस्तों, परीक्षा वाणी संक्षिप्त अवलोकन सीरीज हमारा चल रहा है, जिसमें हमारी 20 से 22 वीडियो अभी तक की आ चुकी हैं। यदि अगर आप लोगों ने वो वीडियोस नहीं देखी हैं तो प्लेलिस्ट से जुड़ के आप उन सभी वीडियोस को देख सकते हैं। दोस्तों, आज का हमारा पहला क्वेश्चन है और सेशन का तीन सौ अड़सठवां क्वेश्चन है, राज्य की अधिकांश ऊंचाई पर्वत चोटियाँ कहाँ स्थित है? तो दोस्तों, राज्य की जो अधिकांश ऊंची जो पर्वत चोटियाँ हैं वह आपकी बृहत हिमालय या फिर उच्च हिमालय में देखने को मिलती है। अगर बात करें दोस्तों तो उच्च चोटियों की अगर हम बात करें तो हिमालय पर्वतों की जो ऊंचाई सब सर्वाधिक देखने को मिलती है तो वो 4500 से लेके 7817 मीटर तक की जो हाइट है वो आपकी ग्रेटर हिमालय या बृहत हिमालय की देखने को मिलती है। और इसकी जो सबसे ऊंची चोटी है वो आपकी आप लोगों ने देखी होगी नंदा देवी जो पश्चिमी है, उसकी सबसे ऊंची जो चोटी है उत्तराखंड की, उसकी हाइट 7817 मीटर देखने को मिलती है। तो कहने का मतलब ये है कि 4500 मीटर से लेके 7817 मीटर तक की ऊंचाई में उत्तराखंड में बृहत हिमालय जो क्षेत्र है वो फैला हुआ है। अगर बात करेंगे तो दोस्तों राज्य में जो बृहत हिमालय है हमारा वो लगभग पूर्व से पश्चिम की ओर लगभग छः जिलों में हमारा फैला हुआ है। और छः जिलों में फैलने के साथ साथ दोस्तों बृहत हिमालय के जो निचले भाग होते हैं वहाँ पर छोटे छोटे घास के मैदान भी पाए जाते हैं, जिनको बुग्याल या फिर पयार भी कहा जाता है। अच्छा दोस्तों, इन बुग्यालों में हमारा कौन रहता है? तो इन बुग्यालों में हमारी एक जनजाति रहती है या फिर बुग्यालों में आवास करने वाली या फिर प्रवास करने वाली जो हमारी जनजाति है वो किस नाम से जानी जाती है? फिर सर्वाधिक महाहिमालय में जो रहने वाली ऋतु प्रवास जाति है वो आपकी भूटिया जाति के रूप में जानी जाती है। अगर दोस्तों मैं अगर बात करूं तो राज्य के सबसे कम वर्षा वाला जो क्षेत्र है वो भी हमारा बृहत हिमालयी क्षेत्र देखने को मिलता है। 40 से लेके 80 सेंटीमीटर तक की यहाँ पर वर्षात होती है। नहीं तो अगर यहाँ पर बारिश नहीं होती, केवल जब मौसम ख़राब होता है तो यहाँ पर बर्फबारी ज़्यादा देखने को मिलती है। अगर बात करेंगे तो दोस्तों हिमानी जो जलवायु है वो कितने मीटर से ऊपर की हाइट में पाई जाती है? तो दोस्तों हिमानी जलवायु हमारी बयालीस सौ मीटर से ऊपर की हाइट में हमारी हिमानी जलवायु पाई जाती है। और वहीं अगर स्थायी हिमरेखा की अगर बात करें तो दोस्तों चार हज़ार मीटर से चार हज़ार मीटर पर आपकी स्थायी जो हिमरेखा है वो देखने को मिल जाती है। तो आपके लिए इम्पोर्टेंट क्वेश्चन यही है कि महान हिमालय में वास करने वाली जनजाति कौन सी है? तो भूटिया जनजाति आप लोग याद करेंगे। और आपके उत्तराखंड में घास के मैदानों को किस नाम से जाना जाता है? तो बुग्याल आप लोग याद करेंगे। इससे पहले भी हमने डिटेल में बताया है, एक बार फिर से मैंने आप लोगों को थोड़ा सा इस पर चर्चा करी। उसके बाद देखिएगा वह शिखर कौन सा है जो शिवधाम के रूप में प्रतिष्ठित है और अलग-अलग दिशाओं से अलग-अलग रूपों में दिखता है। तो दोस्तों अलग-अलग जो दिशाएं हैं उससे अलग-अलग रूप में दिखने वाला जो आपका प्रतिष्ठित धाम है वो त्रिशूल पर्वत या फिर त्रिशूल शिखर के रूप में जाना जाता है। दोस्तों त्रिशूल शिखर हमारा चमोली जनपद में है। 7120 मीटर इसकी हाइट देखने को मिलती है त्रिशूल पर्वत की, जो कि हमारा चमोली जनपद में स्थित है। अच्छा दोस्तों, चमोली जनपद में जो स्थित है तो चमोली जनपद में इसके साथ साथ नंदा देवी पश्चिमी भी हमारा वहीं पर स्थित है। अगर देखा जाए तो 7817 मीटर की जो हाइट मैं आपको बता रहा था ये भी आपकी चमोली जनपद में देखने को मिलती है। वहीं अगर बात करें तो दोस्तों चमोली जनपद में हमारा माणा भी एक पर्वत है जिसकी ऊंचाई हमारी सात हज़ार दो सौ दो के रूप में देखने को मिलती है, यानी कि बहत्तर बहत्तर करके हम उसको याद करते हैं। अगर देखा जाए तो दोस्तों नंदा देवी पूर्वी के रूप में भी हम लोग देखते हैं तो नंदा देवी पूर्वी की जो हाइट है वो भी सात हज़ार चार सौ चौंतीस मीटर देखने को मिलती है। तो ये सभी इंपॉर्टेंट जो हमारे पर्वत शिखर हैं उनकी हाइट आपको याद रखना है। देखिएगा उसके बाद क्या बोलता है कि सर्वाधिक ऊंचाई वाले चार पर्वत चोटियाँ। तो दोस्तों सर्वाधिक ऊंचाई वाले जो चार पर्वत चोटियाँ हैं उनकी बात बताई गई है। देखिएगा पहले जैसे कि मैंने बताया था आपको नंदा देवी पश्चिमी है। तो दोस्तों नंदा देवी पश्चिमी का जो क्षेत्र है ये आपका चमोली प्लस पिथौरागढ़ जनपद में फैला हुआ है। तो आप लोग ध्यान रखिएगा चमोली प्लस पिथौरागढ़ में आपका इसका जो क्षेत्र है वो देखने को मिलता है। इसकी जो हाइट है वो आपकी सात हज़ार आठ सौ सत्तर मीटर देखने को मिलती है। उसके बाद अगर दूसरी पर्वत की बात करें तो दोस्तों ये भी हमारी चमोली जनपद में है। और बात करेंगे तो दोस्तों कामेट पर्वत जो शिखर है इसकी जो ऊंचाई है वो सात हज़ार सात सौ छप्पन मीटर देखने को मिलती है। अगर तीसरे की अगर बात करें तो दोस्तों नंदा देवी पूर्वी की अगर हम बात करेंगे तो दोस्तों नंदा देवी पूर्वी हमारे सात हज़ार चार सौ चौंतीस मीटर एरिया में हमारी इसकी हाइट देखने को मिलती है। उसके बाद अगर माणा की बात करेंगे तो दोस्तों माणा भी हमारा चमोली जनपद में है और इसकी हाइट बहत्तर बहत्तर देखने को मिलती है, यानी कि सात हज़ार दो सौ बहत्तर मीटर देखने को मिलती है। फिर अगर बात करें तो राज्य में सर्वाधिक ऊंचाई वाले चोटियाँ किस जिले में है? तो दोस्तों राज्य में सर्वाधिक ऊंचाइयाँ वाले जो चोटियाँ हैं वो आपकी चमोली जनपद में है। जैसे कि हमने अभी चार सर्वोच्च चोटियों पर भी बात करी थी और इन्हीं चोटियों के साथ हमने उन पर और भी बात करेंगे। अच्छा दोस्तों अगर बात करें कि क्या केवल इतने ही चोटियाँ हमारे लिए महत्वपूर्ण हैं तो नहीं, और चोटियों पर भी डिस्कस करते हैं। तो देखिएगा तो देखिएगा जैसे कि हमने बताया था कि अगर त्रिशूल पर्वत की हाइट हमसे पूछी गई थी तो वो भी हमारी चमोली जनपद में पड़ती है। सात हज़ार एक सौ बीस मीटर हाइट हमारी चमोली जनपद में त्रिशूल पर्वत की देखने को मिलती है। अगर उसी के बाद देखें तो दोस्तों एक बद्रीनाथ पर्वत भी हमारा देखने को मिलता है। अब बद्रीनाथ जो चोटी है, बद्रीनाथ चोटी की हाइट कितनी है अगर क्वेश्चन में पूछा जाता है, इससे पहले एक बार पूछा गया तो सात हज़ार एक सौ चालीस, सात हज़ार एक सौ चालीस हमारी किसके देखने को मिलती है, बद्रीनाथ के देखने को मिलती है। अगर मैं वहीं बात करूँगा तो दोस्तों चौखम्बा चोटी की जो हाइट है अगर उसकी बात करेंगे तो दोस्तों चौखम्बा जो चोटी है और त्रिशूल पर्वत की जो ऊंचाई है, ये सभी जो चोटियाँ हैं हमारी चमोली गढ़वाल जनपद में है। और इन दोनों की अगर मैं बात करूँ तो त्रिशूल आप लोग कितना बोलेंगे, सात हज़ार एक सौ बीस, और वहीं बद्रीनाथ की अगर हाइट पूछेगा तो आप लोग बोलेंगे सात हज़ार एक सौ चालीस। अगर बात करेगा चौखम्बा की तो सात हज़ार एक सौ अड़तीस आप लोग आंसर करेंगे। अगर मैं बात करूँगा दोस्तों सतोपंथ की, तो सतोपंथ जो आपका शिखर है या फिर सतोपंथ जो चोटी है, सतोपंथ ताल से आप लोगों ने देखा होगा अलकनंदा नदी हमारी निकलती है। अगर सतोपंथ चोटी की अगर हाइट आप लोगों से पूछ दी जाती है या पर्वत की हाइट आपसे पूछी जाती है तो सात हज़ार चौरासी मीटर की हाइट से हमारी ये सतोपंथ जो शिखर है वो देखने को मिलती है। अगर देखें दोस्तों नीलकंठ पर्वत भी हमारा चमोली जनपद में देखने को मिलता है। अगर बात करेंगे दोस्तों नीलकंठ पर्वत की तो नीलकंठ पर्वत की जो हाइट है वो पाँच हज़ार सॉरी छः हज़ार पाँच सौ सतानवे मीटर देखने को मिलती है। अगर नंदा घुंघटी की बात करेंगे तो दोस्तों नंदा घुंघटी की छः हज़ार तीन सौ नौ मीटर हाइट देखने को मिलती है। और वहीं हाथी पर्वत की अगर बात करेंगे तो सड़सठ सत्ताईस करके आप लोग याद रखिएगा छः हज़ार सात सौ सत्ताईस मीटर इसकी हाइट देखने को मिलती है।
अगर वहीं अगर उसके बाद जो छोटे पर्वत है अगर उनकी बात करें तो दोस्तों चमोली गढ़वाल में और भी हमारे छोटे पर्वत हैं, जैसे हमारा नर पर्वत है जिसकी हाइट 5831 मीटर है, नारायण पर्वत है 5965 मीटर उसकी हाइट देखने को मिलती है, और गौरी पर्वत और गंधमादन पर्वत है, स्लीपिंग लेडी पर्वत हमारी, ये सभी जो पर्वतें हैं ये आपकी चमोली जनपद में देखने को मिलती हैं। तो देखिएगा अगले क्वेश्चन की अगर बात करें तो फूलों की घाटी स्थित है। तो दोस्तों जो फूलों की घाटी है वो हमारे बृहद हिमालयी जो क्षेत्र है वहाँ पर देखने को मिलती है। अच्छा दोस्तों फूलों की घाटी की खोज सबसे पहले किसने की थी? तो दोस्तों फूलों की घाटी की खोज सबसे पहले हमारे फ्रैंक स्माइथ के द्वारा की जाती है। अच्छा दोस्तों फ्रैंक स्माइथ सबसे पहले यहाँ कब आया था? तो दोस्तों 1931 में फ्रैंक स्माइथ के द्वारा फूलों की घाटी की खोज की जाती है। अच्छा दोस्तों फूलों की घाटी किन पर्वतों के मध्य में है आप लोगों से पूछा जाता है। तो दोस्तों गंधमादन पर्वत और नर पर्वत, गंधमादन और नर पर्वतों के मध्य में बसा हुआ स्थान कौन सा है अगर पूछा जाता है तो आप लोग फूलों की घाटी आंसर करेंगे। अगर देखा जाए तो दोस्तों जो फूलों की घाटी है, फूलों की घाटी एक राष्ट्रीय उद्यान के रूप में भी जानी जाती है और फूलों की जो घाटी है उस राष्ट्रीय उद्यान का जो कितने वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल पर अगर फैला है क्वेश्चन पूछा जाता है, इससे पहले एक बार पूछा गया है तो आप लोग आंसर करेंगे सतासी दशमलव पाँच वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल पर हमारा ये फैला हुआ है। अच्छा दोस्तों फ्रैंक स्माइथ ने अपनी एक पुस्तक लिखी थी the the valley of flowers, जो फूलों की घाटी के के ऊपर चर्चा में रहती है। तो दोस्तों उनकी ये बुक कब आती है? दोस्तों लगभग 1938 देखने को मिलती है और इसी बुक से प्रेरित होकर जो आपकी एक लेडीज़ हमारी वहाँ पर आती है जिनकी वहाँ पर गिरने से मृत्यु भी हो जाती है। तो दोस्तों अगर बात करूँगा मैं उनकी तो दोस्तों जो लेडी हमारी विलिंगटन है, विलिंगटन नहीं सॉरी, जो मार्गरेट लेग है हमारी, तो मार्गरेट लेग दोस्तों उन्नीस सौ उनतालीस में हमारी यहाँ पर आती है, यही बुक पढ़ने के बाद यहाँ आती है वो। और जब वहाँ आती है तो दोस्तों वहाँ आने के बाद उनके पैर फिसलने के कारण उनकी वहाँ पर गिरने से मृत्यु हो जाती है। तो मार्गरेट लेक का भी वहाँ पर पूछा जाता है। और साथ ही अगर बात करेंगे तो दोस्तों फ्रैंक स्माइथ के साथ कामेट पर्वत पर चढ़ने वाला जो व्यक्ति था वो कौन था आप लोगों से क्वेश्चन पूछा जाता है, तो आप लोग होल्सवर्थ के रूप में उसको याद रखेंगे। तो होल्सवर्थ एक ऐसा व्यक्ति था जो कामेट पर्वत शिखर पर फ्रैंक स्माइथ के साथ चढ़ने वाला व्यक्ति के रूप में जाना जाता है। दोस्तों फ्रैंक स्माइथ ने जो फूलों की घाटी है वहाँ पर 250 किस्म के जो पुष्प हैं उनको देखा है या फिर लगाया है या फिर उसके बीज लेकर ऑस्ट्रेलिया गया है। अगर बात करेंगे तो दोस्तों फूलों की घाटी को राष्ट्रीय उद्यान का दर्जा कब दिया गया था? तो दोस्तों फूलों की घाटी को 1982 में राष्ट्रीय उद्यान का दर्जा दिया गया और वहीं यूनेस्को ने इसको विश्व धरोहर सूची में कब शामिल किया तो आप लोग आंसर करेंगे 14 जुलाई 2005।
चौदह जुलाई 2005 को यूनेस्को के द्वारा इसको विश्व धरोहर सूची में भी शामिल किया गया है। तो ये क्वेश्चन आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है। अगर वहीं मैं देखूं तो दोस्तों इससे और भी क्वेश्चन बनते हैं, जैसे कि फूलों की घाटी को स्कंद पुराण में क्या कहा गया है, तो दोस्तों उसको नंदकानन के रूप में जाना गया है। वहीं अगर बात करेंगे दोस्तों कि इसके अन्य नाम और क्या देखने को मिलते हैं, तो जैसे केदारजू है, बेकुंड है, भ्यूंडार है, पुष्पावली है, फ्रैंक इस्माइल घाटी के रूप में भी इसको जाना जाता है। वहीं अगर बात करेंगे तो दोस्तों फूलों की घाटी में फूलों के खिलने का समय कब से कब तक देखने को मिलता है, क्वेश्चन पूछा जाता है, तो जुलाई से लेकर अक्टूबर आप लोग आंसर करेंगे। अगर फूलों की घाटी की समुद्र तल से ऊंचाई कितनी है तो आप लोग आंसर करेंगे छत्तीस सौ मीटर की हाइट में बसा हुआ है और इसको बृहत हिमालयी क्षेत्र के अंतर्गत देखने को मिलता है, ये आप लोग याद रखेंगे। अगले क्वेश्चन की अगर बात करें तो देखिएगा बृहत हिमालयी क्षेत्र के मूल निवासी हैं, जैसे कि हमने बताया था अभी, जो हमारी भूटिया जनजाति है जो अत्यधिक हमारी पिथौरागढ़ जनपद में देखने को मिलती है। पिथौरागढ़ के अलावा चमोली जनपद के मार्चा और जो तोलचा नामक जनजाति वहाँ पर भी रहती है, माणा गांव के आसपास में जो देखने को मिलती है। तो पिथौरागढ़ और चमोली जनपद में इनका अत्यधिक वास देखने को मिलता है। तो उच्चतर जो हमारे बृहत हिमालयी जो क्षेत्र हैं ये इन्हीं एरियाज़ में पड़ते हैं। तो अगर बात करेंगे भोटिया जनजाति तो वो हमारी बृहत हिमालय पर वास करने वाली जाति के रूप में जानी जाती है, जो एक ऋतु प्रवास के लिए हमारा जानी जाएंगे। उच्च हिमालय क्षेत्र के विशाल हिमनद किस युग के हैं? तो दोस्तों उच्च हिमालय क्षेत्र के जो विशाल हिमनद हैं वो हमारा प्लाइस्टोसीन युग के देखने को मिलते हैं। ग्रीष्म ऋतु को उत्तराखंड में क्या कहते हैं? तो दोस्तों ग्रीष्म ऋतु को उत्तराखंड में रूड़ी या खरसाऊ के नाम से जाना जाता है और ग्रीष्म ऋतु में सामान्यतः यहाँ पाई जाती है। तो दोस्तों उष्णकटिबंधीय जो धाराएं हैं वो उत्तराखंड में देखने को मिलती हैं। अगर बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तो देखिएगा वर्षा ऋतु में सर्वाधिक वर्षा किस हिमालय क्षेत्र में होती है? तो दोस्तों वर्षा ऋतु में अगर देखें तो सर्वाधिक जो वर्षा होती है वो भी हमारी शिवालिक रेंज में देखने को मिलती है। शिवालिक रेंज हिमालय का सबसे बाह्यतम जो क्षेत्र है वो देखने को मिलता है, जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया था। और शिवालिक की अगर बात करेंगे तो दोस्तों शिवालिक की जो ऊंचाई है वो आपकी 700 मीटर से 1200 मीटर के आसपास देखने को मिलती है। यहाँ पर जो अत्यधिक वर्षा होती है वो 200 सेंटीमीटर के आसपास देखने को मिलती है। फिर देखिएगा शिवालिक हिमालय का वह कौन सा स्थान है जहाँ वर्षा ऋतु में सामान्यतः सर्वाधिक वर्षा होती है? तो दोस्तों उत्तराखंड में उत्तराखंड का चेरापूंजी के नाम से भी इसको जाना जाता है। आप लोग याद रखिएगा, एक क्वेश्चन एक्स्ट्रा मैं आपको बता रहा हूँ कि सर्वाधिक वर्षा उत्तराखंड में कहाँ होती है? नरेंद्र नगर टिहरी गढ़वाल, तो आप लोग आंसर करेंगे ही। साथ में उत्तराखंड का चेरापूंजी के रूप में किसे जाना जाता है तो आप लोग नरेंद्र नगर टिहरी गढ़वाल को याद रखेंगे। यानी कि अगर सर्वाधिक वर्षा राज्य में कहाँ होती है तो नरेंद्र नगर टिहरी गढ़वाल में होती है और दो सौ सेंटीमीटर के आसपास देखने को मिलती है। यानी कि उत्तराखंड का जो चेरापूंजी है वो नरेंद्र नगर टिहरी गढ़वाल है। फिर देखिएगा वर्षा ऋतु में सबसे कम वर्षा होती है, तो दोस्तों वर्षा ऋतु में सबसे कम जो वर्षा होती है वो आपकी बृहत हिमालयी क्षेत्रों में होती है। मैंने जैसा कि आपको बताया था चालीस से लेकर सत्तर सेंटीमीटर के आसपास की जो वर्षा होती है वो आपके बृहत हिमालयी क्षेत्रों में होती है। यहाँ अधिकतर जो देखने को मिलता है वो हिमपात देखने को मिलता है।
राज्य में औसत वर्षा या फिर वार्षिक वर्षा है तो दोस्तों 200 सेंटीमीटर के आसपास जो देखने को मिलती है, जिसके बारे में हमने डिस्कस किया था। राज्य में दक्षिण से उत्तर की ओर बढ़ने पर वर्षा की मात्रा, अब दोस्तों दक्षिण से उत्तर, तो दक्षिण में आपका शिवालिक या फिर दून भाबर क्षेत्र हमारे आते हैं। उसके बाद अगर उत्तर की ओर बढ़ेंगे तो उत्तर में आपके शिवालिक रेंज आएगा, शिवालिक रेंज के बाद लघु हिमालय, लघु हिमालय के बाद आपका मध्य हिमालय, उसके बाद ट्रांस हिमालय आता है। तो जैसे अगर आप लोग उत्तर को बढ़ेंगे तो उत्तर को जो बारिश की मात्रा है वो आपके घटने को देखने को मिलती है। सर्वाधिक तापमान वाला क्षेत्र कौन सा है? तो दोस्तों सर्वाधिक जो तापमान वाला क्षेत्र है वो आपका शिवालिक या फिर तराई रेंज होगा, क्योंकि सबसे दक्षिणी क्षेत्र है तो यहाँ पर अधिक जलवायु देखने को मिलती है और जलवायु के साथ साथ जीवाश्म भी हमारे इस क्षेत्र में देखने को मिलते हैं। तो कहीं ना कहीं जो तापमान है वो भी सर्वाधिक यहाँ पर देखने को मिलेगा। फिर देखिएगा राज्य में अधिकतम तापमान किस स्थान का दर्ज किया गया था? तो दोस्तों राज्य का जो सर्वाधिक तापमान था ये आपका पंतनगर का दर्ज किया गया था, जो 40.7 डिग्री सेंटीग्रेड है। मे भी हो सकता है कि अभी जो अपडेटेड वाली परीक्षा वाणी आई 2025 वाली, तो उसमें ये बढ़ के और ज़्यादा देखने को मिले, क्या पता 50 के आसपास देखने को मिले, क्योंकि 2024 का जो आंकड़ा है हल्द्वानी का लगभग 50 के आसपास छूते हुए देखने को मिला था। फिर देखिएगा सबसे कम तापमान वाला क्षेत्र कौन सा है? तो दोस्तों सबसे कम तापमान वाला जो क्षेत्र है वो आपका बृहत हिमालय होगा। क्यों? क्योंकि बृहत हिमालय में अत्यधिक बर्फ देखने को मिलती है और बर्फ के कारण वहाँ पर जो तापमान है वो सदैव गिरा देखने को मिलता है। राज्य का सबसे ठंडा महीना कौन सा है? तो दोस्तों राज्य का सबसे ठंडा जो महीना है वो जनवरी के रूप में जाना जाता है। जनवरी को दोस्तों अगर आ, हम लोग अगर हिंदी कैलेंडर के माध्यम से देखें तो पौष के रूप में जाना जाता है। पौष का जो महीना है ये काफ़ी ठंडा माना जाता है और जो जनवरी नामक जनवरी के समय पर जो आपका पौष नामक महीना है ये महीना हमारा चलता है और उत्तराखंड राज्य के लिए सबसे ठंडा महीना के रूप में जाना जाता है। फिर देखिएगा दिसंबर जनवरी में विंटर लाइन नामक प्राकृतिक घटना भारत में कहाँ होती है? तो दोस्तों विंटर लाइन नामक जो घटना है वो आपकी स्विट्जरलैंड में होती है और स्विट्जरलैंड के साथ साथ अगर इस प्राकृतिक घटना की अगर बात करें तो ये भारत में भी हमारी होती है। भारत के मसूरी नामक शहर यानी कि जो देहरादून में स्थित है वहाँ पर हमारी होती है। अगर देखिएगा दोस्तों तो जो अपन जो हमारा मसूरी है, दोस्तों बात करें मसूरी की तो मसूरी हमारा समुद्र तल से देखा जाए तो 2005 मीटर की हाइट पर बसा हुआ एक शहर के रूप में जाना जाता है। दोस्तों मसूरी हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मसूरी को पर्वतों की रानी के रूप में जाना जाता है। अगर वहीं बात करेंगे तो दोस्तों मसूरी शहर के संस्थापक के रूप में कैप्टन जो आयरेस हमारे यंग थे उनको जाना जाता है। वहीं अगर बात करें तो दोस्तों मसूरी में जो औसत वार्षिक जो वर्षा होती है वो 242 सेंटीमीटर देखने को मिलती है। अगर बात करेंगे तो दोस्तों मसूरी में जो आपका Jesus convent and Mary school है उसकी जो स्थापना है वो अठारह सौ चौवन में की जाती है। मसूरी ही से दोस्तों आपकी द पार्क ऑफ द कोटी भी बनाई गई थी जो कर्नल एवरेस्ट के द्वारा अठारह सौ बत्तीस ईस्वी में देखने को मिलती है। वहीं अगर बात कराएंगे तो दोस्तों जो मसूरी से हमारी जो प्रथम
समाचार पत्र था द हिल्स, उसका प्रकाशन भी करा गया था जॉन मैकनिन के द्वारा। ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि उत्तराखंड का प्रथम समाचार पत्र कौन सा था, तो द हिल्स के रूप में जाना जाता है। 1842 से द मैकनिन के द्वारा इसको प्रसारित किया जाता है। आठ वर्षों तक ये चलता है हमारा। और मसूरी जो नगर पालिका है वो राज्य की सबसे पुरानी नगर पालिका के रूप में जानी जाती है, जो कि अठारह सौ बयालीस इसका सन दिया रहता है। तो उत्तराखंड के सबसे पुरानी नगर पालिका के रूप में भी आयोग का आंसर भी हमारा मसूरी नगर पालिका को ही जाता है, तो आप लोग इसको भी जरूर याद रखेंगे। दोस्तों मसूरी नगर पालिका द्वारा इको टैक्स कब से वसूला गया, ये क्वेश्चन बहुत फेमस है, इससे पहले मोस्टली टाइम पूछा गया है, तो दो हज़ार नौ आप लोग याद रखेंगे। अगर मसूरी गोलीकांड कब हुआ था, तो दोस्तों आप लोग ये भी याद रखेंगे दो सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे को मसूरी गोलीकांड हुआ था, जैसा कि मैंने इससे पहले भी आपको इन चीज़ों के बारे में अवगत कराया है। मसूरी रोपवे कब का है, तो दोस्तों मसूरी का जो रोपवे है वो उन्नीस सौ सत्तर का देखने को मिलता है। और वहीं अगर बात करें तो दोस्तों हैप्पी वैली जो तिब्बती लोग रहते हैं वो भी आपके मसूरी में ही वहाँ देखने को मिलते हैं। जैसे हार्डी जलप्रपात है, भट्टा जलप्रपात है और झंडी पानी जो फॉल है ये भी आपके मसूरी में देखने को मिलते हैं। तो देखिएगा अगले क्वेश्चन की अगर बात करें तो मसूरी के अलावा विंटर लाइन नामक प्राकृतिक घटना कहाँ होती है, तो दोस्तों स्विट्जरलैंड में होती है। इससे पहले वाले क्वेश्चन में भी मैं आपको ये चीज़ बता चुका हूँ। चमोली और तिब्बत के बीच प्रमुख दर्रे या खाल कौन कौन से हैं, तो दोस्तों चमोली और तिब्बत के बीच, इससे पहले जब मैंने दर्रों की बात करी थी तो उसमें भी बताया था, तो एक बार और ध्यान से देखेंगे। चमोली और तिब्बत के बीच नीति है, किंगरी विंगरी है, माणा है, बालचा है, सलसल है, भ्यूंडार है, चोरहोती है, लमलंग है और घाटरलिया जो दर्रा है वो आपके चमोली और तिब्बत के बीच हमारी सीमाएं बनाते हैं। वहीं अगर बात करें तो पिथौरागढ़ और तिब्बत के बीच जो दर्रे हैं वो लिपुलेख हो गया, गुंजी है, दारमा, नबीधुरा, मानशा, लिम्पिया, ऊँटा, जैंतिया और लेबी जो दर्रा है ये पिथौरागढ़ और तिब्बत के बीच दर्रे हमारे स्थित हैं। फिर देखिएगा उत्तरकाशी और तिब्बत के बीच दर्रे, तो दोस्तों उत्तरकाशी और तिब्बत के बीच अगर दर्रों की बात करें तो थांगला दर्रा है। थांगले दर्रे की हाइट आप लोग मुझे एक बार आंसर में बताएंगे क्योंकि मैंने इससे पहले बताया है। थांगला दर्रा, मुलिंगला दर्रा, नेलंग दर्रा, सांगचोकला जो दर्रा है वो उत्तरकाशी और तिब्बत के बीच में पड़ता है। चमोली और पिथौरागढ़ के बीच जो दर्रे हैं वो आपके लातूधुरा है, टोपी ढूंगा है, मारियो चौक और बारहोती जो दर्रा है ये आपके चमोली और पिथौरागढ़ जनपद के मध्य देखने को मिलते हैं। वहीं देखेंगे तो उत्तरकाशी और हिमाचल प्रदेश के बीच हमारा कौन सा दर्रा है, तो दोस्तों आपका सरंकंड दर्रा देखने को मिलता है जो पंद्रह सौ मीटर की हाइट पर बना हुआ है। फिर देखिएगा पिथौरागढ़ और चंपावत के बीच स्थित दर्रा कौन सा है, तो दोस्तों पिथौरागढ़ और चंपावत के जो बीच स्थित दर्रा है वो आपका लासपा दर्रा के रूप में जाना जाता है। पिथौरागढ़ और बागेश्वर के बीच स्थित दर्रा कौन सा है, तो ट्रेल पास दर्रा देखने को मिलता है। ट्रेल पास जो आपका दर्रा है इसकी खोज बूढ़ा मलक की सहायता से करी जाती है। अठारह सौ तीस ईस्वी में ट्रेल के द्वारा इसकी खोज की जाती है मलक सिंह बूढ़ा की सहायता से, तो आप लोग इसको भी जरूर याद रखिएगा। बागेश्वर और चमोली के बीच स्थित दर्रा कौन सा है, तो सुंदरढूंगा जो दर्रा है वो बागेश्वर और चमोली के बीच देखने को मिलता है। अगर आप लोगों से पूछा जाता है कि गढ़वाल मंडल के कितने जिलों की सीमा कुमाऊं मंडल से लगती है, तो आप लोग दो याद करेंगे, केवल दो जनपदों की लगती हैं। तो वो दो जनपद, एक तो हमारी पौड़ी गढ़वाल देखने को मिलती है और दूसरी आपकी चमोली देखने को मिलती है, तो दोनों को आपको याद रखने की आवश्यकता है।
फिर देखिएगा, अगर बात करेंगे उत्तरकाशी और चमोली के बीच दर्रा कौन सा है, तो दोस्तों उत्तरकाशी और चमोली के बीच जो दर्रा है वो आपका कालिंदी दर्रा देखने को मिलता है। दारमा और ब्यास घाटी के बीच स्थित दर्रा कौन सा है, तो दोस्तों सिंदला दर्रा दा, दारमा और ब्यास घाटी के मध्य देखने को मिलता है, जो कि आपका पिथौरागढ़ का जो दर्रा है ये पिथौरागढ़ जनपद में देखने को मिलता है। ये दर्रा जो सिंदला दर्रा के रूप में जाना जाता है। मानसरोवर यात्रा के लिए किस दर्रे का प्रयोग किया जाता है, तो दोस्तों जो लिपुलेख दर्रा है इसका प्रयोग हमारा मानसरोवर यात्रा के लिए भी किया जाता है। और कुंवारी पास कहाँ स्थित है, तो दोस्तों औली के निकट, औली अब चमोली में है। औली में दोस्तों स्कीइंग का एक प्रशिक्षण संस्थान भी वहाँ पर देखने को मिलता है। औली रोपवे की हाइट कितनी है ये ये आप मुझे बताएंगे। और औली रोपवे का जो शुभारंभ है उसको उन्नीस सौ सतासी में प्रारंभ किया गया था। किन दर्रों के सम्मिलित रूप को तीन धुरा कहा जाता है, तो दोस्तों किन दर्रों के जो सम्मिलित रूप उनको ऊँटा है, जैसे जयंतिया है, किंगरी बिंगरी जो हमारे दर्रे हैं, तो ऊटी, जयंतिया और किंगरी बिंगरी, इन दर्रों को हमारा तीन धुरा के नाम से भी जाना जाता है। तो दोस्तों आज हमने चार सौ क्वेश्चनों को डिस्कस कर लिया है ऑनलाइनर सेशन में। बहुत जल्द हम इस परीक्षा वाणी के ऑनलाइनर सेशन को खत्म करने वाले हैं। इस बीच हमारा प्रयास है कि हम लोग ल्यूसेंट से संबंधित एक सीरीज डेली का लाते रहें, जिसमें हिस्ट्री, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स और ज्योग्राफी से संबंधित आपके क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे, जिसमें हम फैक्ट वाइज आप लोगों को mcq फॉर्मेट में उसको खत्म करने का प्रयास करने वाले हैं। तो दोस्तों यदि अगर आप लोगों को ये सीरीज पसंद आ रही हो तो आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ चैनल को जरूर शेयर करें, बाकी अधिक से अधिक संख्या में हमारे सीरीज से जुड़ने का प्रयास करें। धन्यवाद।